जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Chhattisgarh forest department forest ranger and assistant forest guard syllabus 2020 के बारे में, और साथ ही मैं आपको इसके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में भी पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के आखिरी तक जरूर देखें अगर आप कोई भी जानकारी मिस करना नहीं चाहते। तो चलिए दोस्तों अब करते हैं शुरू। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने आपकी CGPSC forest service exam 2020 की घोषणा की है, जिसके फॉर्म फिलअप आपके 15 जून 2020 से स्टार्ट हो जाएंगे। तो उसी को यहाँ पर मैं आपके लिए जो एग्ज़ाम पैटर्न है और सिलेबस है उसकी जानकारी लेकर के आया हूँ। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की जानकारी जानना चाहते हो तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, आप वो वीडियो वॉच कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में। तो यहाँ पर जो अभी आप एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस जानने वाले हो ये पूरी तरीके से ऑफिशियल होगा, क्योंकि ये जानकारी मैं आपको यहाँ से इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से देने वाला हूँ, या फिर कह लीजिए कि आपको थोड़ा रीड करके और एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ कि किस तरह का आपका एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा और कैसा आपका सिलेबस रहने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन किया जाएगा वो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें आपकी जो परीक्षा योजना यानी कि एग्ज़ाम पैटर्न है वो कुछ इस प्रकार से रहने वाला है। तो इसका जो एग्ज़ाम का नेम है यह आपका छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट सर्विस। तो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट फेज है इसमें आपकी लिखित परीक्षा होगी, जिसके माध्यम से आपको इंटरव्यू के लिए छांटा जाएगा या फिर शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। इसके बाद आपका द्वितीय चरण में साक्षात्कार होगा यानी कि इंटरव्यू होगा। अब यहाँ पर आप एक एक करके जानिए कि आपका जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसमें जो आपका पेपर है वो कैसा रहने वाला है। बट मैं ये जानकारी आपको इंग्लिश से दिखाता हूँ ताकि आप जानकारी अच्छे से समझ पाए। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जो आपका टाइप ऑफ एग्ज़ाम है ये ऑब्जेक्टिव टाइप है, जिसमें आपके एमसीक्यूज क्वेश्चन होंगे यानी कि बहुविकल्पीय टाइप क्वेश्चन आएंगे। और जो आपका पेपर वन है इसमें जो आपके सब्जेक्ट इंक्लूड किए गए हैं वो है आपका general studies, language, Hindi, English and Chhattisgarhi. साथ ही इसके अंदर जो आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे वो 150 होंगे और इसके लिए आपको 300 मार्क्स दिए जाएंगे। और एग्जाम करने के लिए आपको दो दो घंटे तीस मिनट यानी कि ढाई घंटे का समय दिया जाएगा। अब जो आपका पेपर टू है, पेपर टू में आपके जो सब्जेक्ट है ये है आपका science, technology, environment, agriculture and forestry. इसके लिए आप भी आपको 150 क्वेश्चन और 300 मार्क्स दिए जाएंगे और आपको एग्जाम करने के लिए ढाई घंटे का समय दिया जाएगा। अब सेम जानकारी आप यहाँ से हिंदी से देख लीजिए, आप यहाँ पर चेक कर पा रहे हो प्रश्न पत्र फर्स्ट, इसमें आपके जो सब्जेक्ट नेम है वो आप यहाँ पर देख सकते हो और इसमें प्रश्नों की संख्या 150, ढाई घंटे समय और, और अंक आपको 300 दिए जाएंगे। इसी प्रकार से प्रश्न पत्र टू यहाँ पर आपके सामने है और आप हिंदी के अंदर ये जानकारी देख सकते हो। अब कुछ जानकारी आपको यहाँ से रीड करनी है, जैसे कि जो सेकंड पॉइंट है प्रथम चरण जो कि आपके लिखित परीक्षा है के प्रश्न वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे।
प्रत्येक प्रश्न के लिए चार संभवतः उत्तर होंगे, जो कि आप जानते ही हो कि जैसा केबीसी के अंदर होता है, एक क्वेश्चन के लिए आपको चार विकल्प दिए जाते हैं जिसमें से एक सही होता है। तो यही आपका यहाँ पर तरीका रहने वाला है। बस इन्होंने आपको थोड़ा और डिटेल्ड में बताया है कि कैसे आपके क्वेश्चंस होंगे। अब दोस्तों यहाँ पर फोर पॉइंट पर आते हैं, जो कि भाषा हिंदी, अंग्रेजी और छत्तीसगढ़ी से संबंधित प्रश्न उसी भाषा में होंगे, इसका अनुवाद उपलब्ध नहीं होगा। यानी कि जो आपके हिंदी के क्वेश्चन है वो हिंदी के अंदर ही होंगे, भले ही आपका जो पेपर है वो हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर हो। इसी प्रकार से जो अंग्रेजी के क्वेश्चन होंगे वो आपके अंग्रेजी लैंग्वेज के अंदर ही होंगे और छत्तीसगढ़ के जो क्वेश्चन होंगे वो उसी लैंग्वेज में होने वाले हैं, इसमें आपको ट्रांसलेशन नहीं दिया जाएगा। लिखित परीक्षा के अंतर्गत अभ्यर्थियों के प्रत्येक प्रश्न पत्र में कम से कम 33% अंक प्राप्त करने होंगे, यानी कि जो क्वालिफाइंग मार्क्स रखी गई है वो 33% है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के मामले में यह है 23% अंक होंगे होंगे यानी कि आपके जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं एस सी, एस टी और इन कैटेगरी के लिए 23% है और जो अन्य कैटेगरी कैंडिडेट है उनके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स 33% रखे हैं। यानी कि जितने भी आपके एग्जाम में नंबर आएंगे वो कम से कम एग्जाम का 33% इन कैटेगरी के लिए और जो इन कैटेगरी से हैं उनके लिए 23% होना जरूरी है। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में। साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किए जाने वाले की संख्या अभ्यर्थियों की संख्या विज्ञापन में दी गई रिक्त स्थानों की संख्या से लगभग 3 गुना होगी। यानी कि जो आपकी ये भर्ती निकली है वो 178 पदों पर है और जो आपके इंटरव्यू के लिए कैंडिडेट आगे भेजे जाएंगे एग्जाम से वो 3 गुना होगी। यानी कि आप 178 को 3 से गुना कर दीजिए और इतनी संख्या वाले कैंडिडेट आपके इंटरव्यू के लिए आगे भेजे जाएंगे। केवल वे अभ्यर्थी जिन्हें आयोग द्वारा लिखित परीक्षा में अर्ह घोषित किया जाएगा वे साक्षात्कार के लिए पात्र होंगे। यानी कि जो लोग एग्जाम को क्वालिफाई कर जाएंगे और जो मेरिट लिस्ट के माध्यम से इंटरव्यू के लिए अपना नाम बना बना पाएंगे वही लोग इंटरव्यू को दे पाएंगे। इंटरव्यू के लिए यहाँ पर आपके 75 अंक होंगे। इसके लिए कोई अर्हकारी न्यूनतम अंक नहीं होंगे, यानी कि इसमें आपको कोई क्वालिफाइंग मार्क्स लाने की आवश्यकता नहीं है। इसके लिए आपको टोटल 75 मार्क्स दिए जाएंगे। अब दोस्तों जो आपका सिलेबस है वो जानने से पहले मैं यहाँ पर आपको जो आपके फिजिकल टेस्ट है इसके बारे में जानकारी दे देता हूँ, क्योंकि कुछ लोगों को यहाँ पर ये भी जानना है कि जो आपका सिलेक्शन राउंड है इसमें आपका फिजिकल पहले होगा या फिर बाद में होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका फिजिकल है वो पहले होगा एग्जाम से। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि इसमें आपका क्या-क्या रहने वाला है। जो आपकी हाइट है वो कम से कम S C S T candidate के लिए एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट में, और अगर आप फीमेल हो तो आपकी 150 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। अगर यहाँ पर बात करें अनुसूचित जनजाति की यानी कि एससी की, तो यहाँ पर आपकी जो हाइट है मेल कैंडिडेट में एक सौ बावन सेंटीमीटर है और महिला के लिए 145 सेंटीमीटर है। सीना यहाँ पर यानी कि चेस्ट 79 सेंटीमीटर बिना फ्लाई फीमेल का और महिला का 74। वैसे यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो फीमेल कैंडिडेट है इनसे चेस्ट की माप नहीं ली जाती ज़्यादातर भर्ती के अंदर, बट यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट के भी चेस्ट की माप ली जाएगी।
फिर है न्यूनतम सीना विस्तार, तो यहाँ पर आपको पाँच सेंटीमीटर का फुलाव जरूरी है और ये मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट को फुलाना होगा। ऐसा नहीं है कि मेल से फुलवाया जाएगा और फीमेल से नहीं, इसलिए आपको पहले से प्रिपेयर होकर के रखना है। अब यहाँ पर पाँच व आपका जो पॉइंट है यह है आपका शारीरिक क्षमता परीक्षण, चार घंटे पैदल चलना। इसमें दोस्तों आपको चार घंटे का समय दिया जाएगा। छब्बीस किलोमीटर मेल कैंडिडेट को चलना है और फीमेल कैंडिडेट को सोलह किलोमीटर चलना होगा। चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति दो वर्ष की परीक्षा अवधि पर की जाएगी, यानी कि जो चयनित हो जाएंगे उनकी परीक्षा पर की जाएगी, परीक्षा पर दो वर्ष की परीक्षा पर नियुक्ति की जाएगी। अभी आपको क्लियर हो चुका है। अब नीचे चलते हैं और इसका जो सिलेबस है उसके बारे में जानकारी जान लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों ऑफिशियली आपको पहले ही इसका जो सिलेबस है वो भी प्रोवाइड करा दिया है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपको पूरा पाठ्यक्रम यहाँ पर दिया जा रहा है। जैसे कि प्रश्न पत्र फर्स्ट, तो आपका जो सब्जेक्ट है प्रश्न पत्र में पहला वो है आपका भाग वन के अंदर सामान्य अध्ययन यानी कि जनरल स्टडीज़। अब यहाँ पर दोस्तों जो आपके ये टॉपिक्स हैं, इन टॉपिक्स का मतलब ये होता है कि जो आपके जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आएंगे वो आपके इन टॉपिक्स से तैयार किए जाएंगे। तो अगर आपको इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर करना है, मजबूत करना है कि इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम एग्जाम में ना हो, तो आपको इन टॉपिक्स को पढ़ना होगा जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे कि छत्तीसगढ़ का इतिहास एवं स्वतंत्रता आंदोलन में छत्तीसगढ़ी का योगदान, छत्तीसगढ़ का भूगोल, जलवायु, भौतिक दशाएं, जनगणना, पुरातात्विक एवं पर्यटन केंद्र, ये सब जानकारी आपको देखनी होगी। जितने भी टॉपिक्स हैं इन सभी को आपको पढ़ना होगा। सेकंड भाग यहाँ पर आपके सामने है भाषा हिंदी, अंग्रेजी एवं छत्तीसगढ़ी। तो सामान्य हिंदी के अंदर आपका इनके ऊपर फोकस रहेगा, जैसे कि भाषा बोध, संक्षिप्त लेखन, पर्यायवाची एवं विलोम शब्द, समुच्चारित शब्दों के अर्थ भेद, वाक्यांशों के लिए एक सार्थक शब्द, संधि एवं संधि एवं संधि विच्छेद, इस तरह से आपके इनके इन तर, इनमें से क्वेश्चन तैयार किए जाएंगे। फिर आता है जनरल इंग्लिश। जो आपके यहाँ पर जनरल इंग्लिश है, ये जनरल इंग्लिश के जो क्वेश्चन होंगे वो एग्जाम के अंदर इंग्लिश के अंदर ही होंगे, हिंदी में नहीं आएंगे क्योंकि आपका एग्जाम हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर होगा। यहाँ पर दोस्तों आपके टॉपिक्स है comparison, précis writing, rearrangement and correction of sentences, synonyms, antonyms, filling filling the blanks, correction of spellings, vocabulary and usage, idioms and phrases, tenses, prepositions, active voice and passive voice, parts of speech, translations, English to Hindi, letter writing. Same तरीके से यही को आपके कुछ हिंदी के अंदर है, बट बट यहाँ पर इनको इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेट करके रखा है और इसमें एक्स्ट्रा आपका ट्रांसलेशन होगा और लेटर राइटिंग भी यहाँ पर आपसे लिखी जाएगी, यानी कि आपको अच्छे से इन सभी को पढ़ लेना है क्योंकि ये काफ़ी अच्छे नंबर के होते हैं। छत्तीसगढ़ भाषा में क्या होगा, छत्तीसगढ़ी भाषा का के ज्ञान, छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास और इतिहास, छत्तीसगढ़ी भाषा के साहित्य एवं प्रमुख साहित्यकार, और ये आपका मेन फोकस रहने वाला है इन सब्जेक्ट के ऊपर इसको प्रिपेयर करने के लिए। फिर भाग थ्री यहाँ पर आपका है बुद्धिमत्ता परीक्षण, विश्लेषणात्मक एवं तार्किक योग्यता। तो इसके जो आपके टॉपिक्स है वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो।
अब ये हो आपका पेपर वन। अब बात कर लेते हैं पेपर टू के बारे में। तो यहाँ पर पहले टॉपिक्स आपके ये हैं और इसमें जो आपका मेन सब्जेक्ट है वो ये है। और अब इसको आपको प्रिपेयर करने के लिए इन सभी को पढ़ना होगा, जो कि यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज कोमा के साथ साथ बताए हैं और जो कि हिंदी के अंदर है, ताकि आपको जानकारी को समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम फेस ना भी करनी पड़े। तो दोस्तों आपको इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूं और आपको ये पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है और पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद आपको इसके अकॉर्डिंग अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है। संपूर्ण जानकारी यहाँ पर है और अगर आपको कोई डाउट है या फिर आप कोई अतिरिक्त जानकारी जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूँगा कि आपको जितना जल्दी हो सके आंसर कर सको। और आप यहाँ पर ये भी देख पा रहे हो कि आपका जो सिलेबस है वो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर है, तो जिस भी लैंग्वेज में आप प्रिपरेशन करना चाहे वो यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो के लास्ट में एक बार फिर से मैं आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।